आपके सामने इस नए टॉपिक लाया हूँ, टॉपिक का नाम है धरती कहलाओ ब्रहमान के दुसरे घ्रोपत जिवाना आपके सामने इस नाम है धरती कहलाओ ब्रहमान के दुसरे घ्रोपत जीवन है इस खोज में लगे नासा के विज्यानिक ने समावना जता ही है कि दुसरे घ्रोपत भी पानी हो सकता है नासा द्वारा हाल ही में किये गए इस नए अध्यन में पता चला है कि सोर मंडल ये बर्फिले बहारी इलाकों में कई जगर की सथर के नीचे पानी के बड़े उस्तरोत मुझूद है चोध के मताविक सोर मंडल के आखरी घ्रोटो की बर्फिरी सथर के नीचे भी पानी के समुद्र होने की संभावना है एक पत्रीका में छपे इस अध्यन के अनुसार अलग-अलग ग्रव के चंद्रमा द्वारा पृत्वा करशन बल के कारण पेदा होने वाली गर्मी पान्ते इन विशाल बर्फिले ग्रव के नीचे पानी का समुद्र होने की पूरी संभावना है जहां जीवन के पनपने के लिए काफी अहम हत्व मुझूद है प्लूटो पर अधिक संभावना नासा के विग्यानी के मताबिक सोर मंडल के नेप्चु ग्रव के कक्ष के भार कई ठंडे ग्रव है जिसमें प्लूटो और उसका चंद्रमा भी शामिल है इन जगहों का तापमान माइनस 200 डिट्री से कम होता है यही वज़ा है कि सोर मंडल के आखरी घ्रव प्लूटो की बरफीली सतह के नीचे पानी के समद्र होने की संभावना अधिक है इसका मतलब है कि विग्यानीकों ने बहुत ही एता घ्रव घुन लिया है जहां पर मास आगर होने की संभावना जाता है और मापर जीवन पनेपने की भी संभावना में होने पधाई देता हूं जिससे इस तीज में हम आगे बढ़ेंगे थैंक्यू